of radius 35 cm, how many revolution per minute must the wheel makes, so as to keep a speed of 66 km per hour, अच्छा, यहां पर हम लोग ले लेते हैं, speed of the wheel दिया हुआ है, speed of the wheel दिया हुआ है, कितना दिया है, 66 km per hour, यह speed है उसका, अब देखिए, यह speed दिया है, अगर हम लोग इसे meter per minute में convert कर देए, या centimeter per minute में, तो क्या होगा देखो, 66 into में 1000 meter के लिए, और centimeter के लिए, फिर 77 time, और hour को minute में बदने के लिए 66, तो यह हो जाए कि इतना centimeter per minute, यानि कि एक minute में कितना distance travel करेगा, वो यहाँ से हमें पता चल जाएगा देखते हैं, यह देखिए, एक 0 से एक 0, यह आपका 11 times में, तो आज यहाँ पे 11, 4 को 0 लग जाएगा इसके, इतना centimeter per minute चल रहा है, तो यहाँ पे लिए सकते हैं कि distance traveled, distance traveled in one minute, one minute में कितना होगा, 1100000 centimeter, तो इतना one minute में distance travel हो रहा है, और यहाँ पे देखिए radius यहाँ, radius of the wheel, कितना दिया है, 35 centimeter, तो अगर हमें number of revolution निकाल ला है, तो यह एक बार में कितना distance travel करेगा है, एक revolution में तो वो 2 pi r होगा, और वो 2 pi r से इसमें डिवाइड करने तो काम बन जाएगा, तो यहाँ भी सकता है कि number of revolution in one minute, क्या हो जाएगा, 1, 1, 0, 0, 0, 0 centimeter और by में यहाँ पर 2 pi r, चलिए देखिए क्या हो जाएगा, 1, 1, 0, 0, 0, 0 by 2 into 22 by 7 into 35, उपर 20 centimeter है, नीचे भी से इसमें, यह कर जाएगा, तो यहाँ पर यह 5 times में कर जाएगा, आप देखिए, क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, 1, 1, 0, 0, 0, 0, और नीचे हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा, 22 पर, यहाँ पर कितना, 1, 0 लग जाएगा, ना, 1, 0 लगेगा, चलिए, जब इसको यहाँ से, 1, 0 से, 1, 0 काड़ देते हैं, और इसे आप काड़ते हैं, 500 times में, नीकि 500 number of revolution हो जाएगे, 1 minute में, उस्टन में 22 देखिए, एस circular,